नास्तिक एवं अंधश्रद्धा निर्मूलन समर्थकों का हिन्दू विरोधी षड्‌यंत्र, इस विषय पर महंत आचार्य पीठाधीश्वर डॉक्टर अनिकेत शास्त्री देशपांडे जी हमारा मार्गदर्शन करेंगे। उससे पूर्व हम उनका परिचय समझ कर लेते हैं। महंत आचार्य पीठाधीश्वर डॉक्टर अनिकेत शास्त्री देशपांडे जी नासिक महाराष्ट्र से हैं। आप अखिल भारतीय संत समिति धर्म समाज के महाराष्ट्र प्रदेश के प्रमुख हैं। आप ज्योतिष क्षेत्र से जुड़े हैं। आप गौशाला, संत निवास, यज्ञशाला, वेद विद्यालय आदि के माध्यम से हिंदू धर्म एवं संस्कृति रक्षा के कार्य में अग्रसर हैं। मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप हमारा यह विषय प्रस्तुत करें।
आर्य सनातन वैदिक हिंदू धर्म की, सनातन वैदिक हिंदू धर्म की। हर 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 हर।
ॐ गलद्दानगण्डं मिलद्धृङ्गखण्डं चलच्चारुशुण्डं जगत्त्राणशौण्डं लसद्दन्तकाण्डं विपद्भङ्गचण्डं शिवप्रेमपिण्डं भजे वक्रतुण्डं। नारायणसमारम्भां शंकराचार्यमध्यमाम् अस्मद् आचार्यपर्यन्तां वंदे गुरुपरम्परां। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं। भारत माता की वंदे वंदे। जय श्री राम, जय जय श्री राम। छत्रपति शिवाजी महाराज की, धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज की। उपस्थित व्यासपीठ पे सर्व विद्वज्जन, विचारवंत, ज्ञानवंत, धर्मशास्त्र अभ्यासक, हमारे सामने उपस्थित विविध संप्रदायों के आचार्य, महामंडलेश्वर, संत, महात्मा एवं परम पूज्य आठवले जी गुरुजी, इनके चरणों में दंडवत तथा उपस्थित मेरे हिंदू भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा स्नेहपूर्वक शुभाशीर्वाद। आज यहाँ पे मुझे निमंत्रित किया उन सभी आयोजकों का, आयोजकों का मैं विशेष आभार व्यक्त करता हूँ। आज सुबह से लेकर सभी मूर्धन्यों ने यहाँ पे अपने विचार रखे, खेद जताया, गंभीर परिस्थिति का हमें अनुभव करा दिया। उसी को आगे लेके जाना चाहता हूँ और मेरे दो शब्द आपके सामने रख रहा हूँ कि अंधश्रद्धा, लव जिहाद, श्रद्धा जिहाद, लैंड जिहाद, इन सभी के माध्यम से विधर्मियों द्वारा सनातनियों पर समय समय पर जो आक्रमण हो रहा है वह आज इतना सूक्ष्म रीति से अपने घर तक आ गया है, जिसका हमें अभी अगर गंभीरता से विचार नहीं किया तो अभी नहीं तो कभी नहीं, जल्द ही सनातन हिंदू धर्म नष्ट होने के कगार पर आ सकता है। ऐसी परिस्थिति आज निर्माण हो रही है। मेरे जीवन में सनातन धर्म रक्षा हेतु जो मैं कार्य करता हूँ, उसमें जो मुझे अनुभव आया है उसमें से कुछ उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिससे हम सब जागृत हो। अंधश्रद्धा निर्मूल निर्मूलन समिति के जो पदाधिकारी है उनसे बलि प्रथा के लिए मेरी वार्तालाप हुई और उनका विचार मेरा विचार लगभग मिलने लगा। इसलिए हम नासिक के सिन्नर नगर में एक साथ गए और वहाँ पे जो बलि प्रथा हो रही थी उसको हमने जमकर विरोध किया। हमें पहुँचने में थोड़ी देरी हो गई, उससे पहले ही बकरा कट गया था। तो अंधश्रद्धा निर्मूलन वालों का वहाँ पे मुझे सत्य उनका चेहरा सामने आया और वह बेनकाब हो गए। जो आधे घंटे पहले बलि प्रथा में हम आपके साथ हैं ऐसा बोलकर मुझे साथ लेके गए, वहां जाकर जो बलि दे दिया हुआ जो बकरा था उसके मटन भोजन में वो पंक्ति में बैठ गए। मैं दंग रह गया कि देखिए, एक कहावत है, तकलीफ तो अपने ही देते हैं, तकलीफ तो अपने ही देते हैं, वरना गैरों को क्या पता आपको तकलीफ किस बात से होती है। इसका अनुभव मुझे वहां पे आया। उधर विरोध करने के लिए ना मुस्लिम आया, ना क्रिश्चियन आया, ना कम्युनिस्ट आया, ना कोई यहूदी आया, अपने ही लोग थे। उसके बाद अंधश्रद्धा निर्मूलन का और एक चेहरा मैं आप सबके सामने लाना चाहता हूं, और वो है कि वह सिर्फ और सिर्फ सनातन हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म जो सनातन से उत्पन्न हुए, इस भारत जन्म भारत में जन्मे हुए जो धर्म है उनके ऊपर ही आक्रमण करती है, ना कि मुस्लिम ईसाई के ऊपर। इसका उदाहरण है कि जैसा कोई साधु संत, जैसे बागेश्वर बाबा है या कोई भी साधु संत धर्म रक्षा हेतु अगर कुछ बोल देते हैं तो उनका वाक्य कैसे अंधश्रद्धा निर्मूलन के कानून में आए और उनको, उनके ऊपर कार्रवाई होए, इसके ऊपर वह उन्होंने 21 लाख रुपए का इनाम जाहिर किया था। तो मेरे पास ये मुसलमान लोग जो है, उन्होंने जमजम का पानी पीने से कैंसर ठीक होते हैं, ये क्रिश्चियन लोग जो है होली वाटर पीने से किडनी ठीक होती है, ऐसे दावे करने वाली हजारों वीडियो मेरे पास भी है और यूट्यूब पर भी है। इसके ऊपर वह कभी इनाम जाहिर नहीं करते। तो मैंने उनको प्रति आह्वान किया था नासिक में, सभी संत समाज को साथ लेकर, पुरोहित संघ को साथ लेकर, अखाड़ों को साथ लेकर कि आप 21 लाख रुपए तो बहुत कम अमाउंट है, मैं एक करोड़ इक्यावन लाख रुपए का इनाम देता हूं कि अगर कोई मौलाना और कोई पादरी अगर जमजम का पानी और होली वाटर से ये सिद्ध कर दे कि किडनी और कैंसर ठीक होता है तो एक करोड़ इक्यावन लाख रुपए वह लेके जाए। आज तक कोई आया नहीं है। दूसरा, ये समझने वाली बात है कि हजारों साल मुसलमानों ने अपने ऊपर राज्य किया, आक्रमण करते रहे, आज भी कर रहे हैं। वह आक्रमण में उन्होंने हमारे सर कलम किए हिंदुओं के। क्रिश्चियन डेढ़ सौ साल से अंग्रेजों के रूप में इधर आए थे, पर उन्होंने सर कलम नहीं किए, उन्होंने बुद्धि कलम की। इसका एक उदाहरण ऐसा है कि आज हम देख रहे हैं हिंदू परिवार में बच्चे माता पिता को अब्बा जान अम्मी जान नहीं बोलते हैं, मम्मी डैडी बोलते हैं। इससे यह पता चलता है कि मुसलमानों के साथ साथ उससे भी आक्रामक क्रिश्चियनों का भी एक विधर्मी आक्रमण हेतु सनातन के ऊपर बहुत प्रभाव पड़ रहा है। त्र्यंबकेश्वर से नजदीक पालघर साधु हत्याकांड आप सब जानते हैं, वह कम्युनिस्टों के द्वारा, लाल बावटे उनके द्वारा हुई है। वह भी बहुत सूक्ष्म रीति से जो अपने आदिवासी भाई है, जो आर्थिक दृष्टि से गरीब है, जो झोपड़पट्टी में रहते हैं, जो असंस्कारी है, जो दिशाहीन हो गए हैं और जो अज्ञानतावश या किसी लोभवश प्राणी है, उनको वो टारगेट करके वहाँ पर उन्होंने आदिवासी विभाग में बच्चों को टारगेट किया है, ये मेरे सामने आया है। और बच्चे कौन से? तीसरी कक्षा से लेकर छठवीं कक्षा तक के। वहाँ के सरपंच से जब मैं मिला कि ऐसा क्यों कर रहे हो आप, भगवान को बांध के रखा है, पूजा क्यों नहीं करते हो, तो उन्होंने भी अपना दुख बताया कि हमारे यहाँ कोई साधु संत महात्मा आता नहीं, कोई धर्मगुरु शंकराचार्य आता नहीं, हमारे झोपड़े में कभी पधारते नहीं, तो हमको भी हमारे प्रश्न के उत्तर कौन देगा? ये लोग आते हैं, हमको बताते हैं, हमको उनका सुनना पड़ता है, हमारी जो हमारी जो गरज है वह वो किसी हद तक पूरा करते हैं, तो हम उनका पालन करना शुरू करते हैं। इस माध्यम से मैं जब सरपंच से मिला तब उनकी और मेरी विचार अच्छी आगे बढ़ी और उन्होंने मुझे घर में निमंत्रित किया। मैंने बोला हम सब आएंगे घर पे, सब अखाड़ों के साधु संत लेकर हम उधर आदिवासी पाड़ा में गए। 200 परिवार का वह पाड़ा था जवार मोखाड़ा के आगे। तो मैंने जब बच्चों से बात किया, बड़े तो ठीक है वो समझ समझ भी जाएंगे, पर बच्चे भी भगवान को नकार रहे हैं, ये मुझे बहुत विशेष बात लगी। तो मैंने जब बच्चों से बात किया तब उन्होंने जो मुझे बताया उससे मैं बहुत आश्चर्य हुआ। और वह बात है कि स्कूल जून से चालू होता है और मई को छुट्टी लगती है, और वहाँ आदिवासी पाड़ा में जो गवर्नमेंट के स्कूल है जिला परिषद के, वह सब मिशन मिशनरियों ने वहाँ पे कब्जा किया है, मतलब वहाँ पे वो चलाने को ले ले है पैसा दे के। जून में स्कूल चालू होती है तो बारिश रहती है, बाद में ठंडी आती है, ठंड पड़ती है, सर्दी पड़ती है, फिर गर्मी आती है। तो बराबर फरवरी एंड से लेकर मार्च और अप्रैल में वह ऐसा खेल करते हैं बच्चों के साथ। उसका एक उदाहरण मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। वो खेल ऐसा है कि बच्चों को जब वो गाड़ी में भर के स्कूल में लेके जाते हैं और स्कूल से जब घर में पहुंचाया जाता है, इस बीच में कड़ी धूप में गाड़ी बंद कर देते हैं। ऐसा जताते हैं बच्चों को कि गाड़ी बंद हो गया, इंजन खराब हो गया है, और थोड़ा उसको ठीक करने में एक 10-15 मिनट आधा घंटा समय लेते हैं। धूप रहती है, बच्चे स्कूल से घर में जाने के इंतज़ार में रहते हैं, प्यास बढ़ती रहती है, भूख लगी रहती है, और ऐसी अवस्था में फिर वो बस में जो औरत रहेंगी तो वह बच्चों को बोलती है कि अभी ड्राइवर काका प्रयास कर रहे हैं गाड़ी चालू करने का, आप थोड़ा भगवान का नाम लीजिए, गाड़ी जल्दी चालू हो जाएगी। तो बच्चों को हर हर महादेव, जय श्री राम, गणपति बाप्पा मोरया, ऐसे नाम लेने को बोलते हैं। गाड़ी चालू नहीं होती है, मतलब वो ड्राइवर चालू ही नहीं करता है।
फिर बच्चों को पानी देते हैं, प्यास बुझाते हैं, बिस्किट का पुड़ा देते हैं, वो तृप्त हो जाते हैं। और वो आनंद के क्षण में वह बात करते हैं कि अभी देखो भगवान का नाम लिया है, गाड़ी शुरू नहीं हो रही है, अभी थोड़ा यीशु मसीह का और अल्लाह का नाम लेके देखते हैं, देखते हैं गाड़ी चालू होती कि नहीं। और उसमें बच्चों से, जब बच्चों के मुख से अल्लाह का और यीशु का नाम निकालते हैं, जय जयकार करते हैं और ड्राइवर फटाक से गाड़ी चालू कर देता है और ऐसा करके उनको घर में जाके छोड़ देते हैं। तो ऐसी सूक्ष्म रीति से आक्रमण हो रहा है। अपनी युवा पीढ़ी ही अपना भविष्य है और उसको ही वह बर्बाद कर रहे हैं। आठ दिन पहले महाराष्ट्र में अहिल्यानगर में स्कूल की टीचर ही बच्चियों को हिजाब पहनने के लिए प्रवृत्त कर रही थी। वो बच्चियों ने घर में जाके बताया, अभी उनको अरेस्ट किया है। दूसरा, किसी पॉश एरिया में, अच्छे एरिया में, संस्कारी एरिया में वह पांच गुना दाम देके घर खरीदी करते हैं और फिर बाकी का सभी घरों का दाम गिरा देते हैं और उनके सब लोग बढ़ जाते हैं। इसी में नासिक में पूर्णिमा बस स्टॉप के यहाँ सब पंडितों के, गुजराती मारवाड़ियों के घर थे। किसी एक दो लोगों ने वहाँ पे घर खरीदी किया पाँच गुना दाम देके। आज दस साल में वहाँ पे 95% मुस्लिम हो गए हैं और सिर्फ पाँच, दो पाँच परसेंट हिंदू रह गए, वह भी अभी जाने को है। उधर प्रभु श्री राम जी का और दत्त भगवान का मंदिर है पचास साल से। अभी उन्होंने एक साल से ऐसा प्रयत्न शुरू किया है, ऐसी मांग कर रहे हैं कि अभी इधर मुस्लिम मोहल्ला बढ़ गया है, मुस्लिम, मुस्लिमों की संख्या बढ़ गई है, अब ये दत्त भगवान का और राम जी का मंदिर इधर नहीं चाहिए, ऐसी मांग हो रही है। मंदिरों के ऊपर आक्रमण कर रहे हैं। डेढ़ साल पहले आपने देखा होगा कि त्र्यंबकेश्वर मंदिर में चद्दर लेके और धूप लेके जाने का प्रयास किया गया। इसके पीछे की भी एक षड्यंत्र है कि ऐसा प्रयास अगर सात आठ साल दस साल चलता रहा तो वक्फ बोर्ड पे वो सिद्ध हो जाता है और वक्फ बोर्ड उसके ऊपर दावा कर देता है उस देवस्थान के ऊपर। ऐसी सूक्ष्म गतिविधियां हो रही है, इसमें से हमको जागना पड़ेगा और क्या करना चाहिए। अब ये तो समस्या है, सबने समस्या भी बताई है, इलाज क्या है? इसके लिए इलाज ये यह है कि हम सबको अपने वेद शास्त्र पुराण, अपने उपनिषद, इनका अभ्यास, इनकी चर्चा हर कुटुंब में, हर परिवार में नित्य होनी चाहिए। संत सत्संग नित्य होना चाहिए, क्योंकि हजार क्रिश्चियनों को अगर पूछेंगे तो सात सौ से आठ सौ क्रिश्चियनों को बाइबल आता है। हजार मुस्लिमों, मुस्लिमों को पूछेंगे तो साढ़े नौ सौ से आगे पीछे उनको कुरान आती है। लेकिन हजार हिंदुओं को पूछेंगे तो सौ लोगों को भी गीता मुखोद्गत नहीं है, गीता मालूम नहीं है कि हम हिंदू जातियों में बटे हैं, ये भी एक बड़ा षड्यंत्र है, मुगलों से लेकर चले आ रहा है और अंग्रेजों ने उसको बढ़ावा दिया है। फिर कांग्रेस सरकार ने उसको सत्तर साल अपने ऊपर ठोपा है। ये भी समझना चाहिए कि जाति पाति के ऊपर हिंदुओं को अभी उठना पड़ेगा, क्योंकि शास्त्र में कहीं भी यही नहीं लिखा है कि जन्म से उसको वह जाति मिलती है। शास्त्र में लिखा है स्कंद पुराण में, जन्मना जायते शूद्रः संस्कारात् द्विज उच्यते। इसका मतलब है कि जन्म से हम सब अज्ञानी है, हम बच्चे हैं, हमको कुछ मालूम नहीं। जिसके ऊपर जैसा संस्कार होगा वैसा वर्ण वैसा पद उसको प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। गीता में भी कहा है भगवान श्री कृष्ण ने, जगत गुरु ने, चातुर्वर्णम मया प्रोक्तम गुण कर्म विभागशः, कि चातुर्वर्ण मैंने ही उत्पन्न किए हैं और वह गुण और कर्म के अनुसार है, ना कि जन्म के अनुसार। तो यह बात भी समझनी चाहिए हिंदुओं ने और खास करके युवाओं ने, क्योंकि भगवान कृष्ण ने किसको उपदेश किया? अर्जुन को। और अर्जुन कौन है, ऐसा अगर प्रश्न उठता है तो मालूम है अर्जुन कौन है? अर्जुन युवा है, तरुण है। भगवान ने भी युवा शक्ति को जागृत किया है, तो हमको भी युवाओं को जागृत करना है, उनको सही दिशा देनी है, तब ही ये कार्य, ये जो महोत्सव है, ये सफल और सिद्ध होगा। और इस महोत्सव को मैं शुभेच्छा देता हूं कि यावत चंद्र दिवाकरौ, जब तक सूर्य और चांद इस धरती पर है तब तक आपका ये सनातन कार्य, जा, सनातन जागृत कार्य ऐसा ही चलता रहे। समय बहुत कम है, बोलना बहुत कुछ है, मैं मेरे वाणी को पूर्ण विराम देता हूं और जाते जाते स्वातंत्र्यवीर सावरकर जी की एक बात कहता हूं कि ये धर्म कार्य में जो हमारे साथ आएगा उसको लेकर, जो हमारे साथ नहीं आएगा उसको छोड़ के, और जो इस धर्म कार्य, धर्म प्रतिष्ठापना के लिए विरोध करेगा उसका विरोध तोड़ मरोड़ कर हम ये धर्म कार्य प्रतिष्ठापित करते रहेंगे। और सनातन वैदिक भारत हिंदू राष्ट्र था, है और अनंत काल तक हिंदू राष्ट्र रहेगा। जय श्री राम, जय परशुराम।
कृतज्ञता महाराज जी, हम सभी का परम सौभाग्य है कि इस प्रकार से एक क्रांतिकारी संत आज हमारे बीच इस हिंदू राष्ट्र महोत्सव के माध्यम से यहाँ पर सम्मिलित हुए हैं और हमें हिंदू राष्ट्र स्थापना का दिशा दर्शन एवं मार्गदर्शन कर रहे हैं। हम आपके चरणों में अत्यंत कृतज्ञता व्यक्त करते हैं।